चलो। तो बेसिक टर्म्स में कैपिटल में किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है। मीनिंग एक है मतलब तीन है। ओनर को भी क्या बोलते हैं? What he contributes in money and composition very good और इसी का उल्टा कर देंगे when things come out it is drawings चलिए। बिज़नेस की हरकतों को क्या बोलते हैं? ट्रांजैक्शन सर, घर में ना बहुत डांट पड़ रही सर आजकल। मम्मी कहनी पढ़ नहीं रहे हो। मम्मी क्या कर रही है आपके साथ? ट्रांजैक्शन कर रही है। चलिए। Anything which is meant for regular buying selling इतना घूर के क्यों बोल रहे हैं भाई? चलिए। बायर को जो क्रेडिट पे बाय करेगा इज़ अ डेटर और जो क्रेडिट में सेल करेगा, चलिए very good very good very good thereafter लिखा पढ़ी में कुछ लोगों को प्रॉब्लम आ रही थी। एकदम सिंपल है, एकदम सिंपल है। टेंशन बिल्कुल मत लीजिएगा। आप लेंगे टेंशन तो परिवार को मिलेगी पेंशन, तो डोंट टेक टेंशन। ध्यान से सुनिएगा बच्चों, मैं दो एग्जांपल्स लेके चलता हूँ। There is a person named as X and there is a person named as X is a seller and Y is a buyer. इतनी बात सबको समझ में आ गई? रिकॉर्ड्स बिज़नेस के एक्स भी मेंटेन करेगा एज वेल एज वाई भी मेंटेन करेगा। एनी डाउट्स ऑन दिस? पक्का? अगर क्रेडिट पे एक्स ने कुछ बेचा तो हम इसे क्या नाम देंगे? क्रेडिटर। एंड वाई ने सिमिलरली क्रेडिट पे कुछ खरीदा तो हम इसे क्या बोलेंगे? डेटर। एलिगेटर मत बोलिएगा, डेटर मत बोलिएगा। इतना समझ में आ गया? एक्स को वाई के ऊपर और वाई को एक्स के ऊपर जरा भी विश्वास नहीं है। बोथ ऑफ देम डिसाइडेड कि भाई जब तक विश्वास नहीं होगा तब तक बिज़नेस तो हो ही नहीं सकता। तो इन्होंने एक प्रॉमिस लिखा पढ़ी में साइन कर लिया, जिसको बनाया था मिस्टर एक्स ने। किसने बनाया था? समझ में आ गई बात? एक्स इस कागज़ के टुकड़े को बोलेगा bill receivable because he is entitled to receive the money. खोपड़े में बात गई? पक्का? कंफर्म? और ये कागज़ का टुकड़ा रिप्रेजेंट करता है मिस्टर एक्स को। किसको रिप्रेजेंट करता है? सिमिलरली वाई इस कागज़ के टुकड़े को बोलेगा बिल्स पेबल। क्यों बिल्स पेबल बोलेगा? Because he is liable to pay money. तो मैंने प्रॉमिस किया पैसा देने का, पैसा, तो हम उस कागज़ के टुकड़े को बिल्स पेबल बोलेंगे। गॉट it clear मेरे पास अथॉरिटी है पैसा लेने की तो हम इस कागज़ के टुकड़े को बिल्स रिसीवेबल बोलेंगे। और ये कागज़ का टुकड़ा रिप्रेजेंट करता है एक्स की नज़रों में किसको? मिस्टर वाई बात समझ में आई? पक्का? तो bill receivable is that piece of paper जो हम अपने कस्टमर से साइन करवाते हैं दैट तुम मुझे पैसे दोगे। फिर से सुनिए। Bills payable is that piece of paper जो हम अपने सप्लायर को देते हैं कि भाई हम आपको पैसे देंगे, हमने प्रॉमिस किया है because हमने आपसे सामान खरीदा है। अब बातें क्लियर हो गई? पक्का? कंफर्म? दोनों की डेफिनेशन में बस ओरल फॉर्म और रिटन फॉर्म का डिफरेंस है, बाकी सब कुछ सेम है। तो मैंने मान लीजिए आपको डिजिटल पेन एक लाख रुपए में बेच दिया, फुल स्टॉप, मैं सेलर आप बायर, उधार में बेचा है तो मैं क्रेडिटर और आप डेटर। बट अब हमने इस उधारी को एक लिखा पढ़ी में कन्वर्ट कर लिया, वो कागज़ का टुकड़ा रिप्रेजेंट कर रहा है कि मैंने उधार दिया है और आपने उधार लिया है, मैं आपसे पैसे लूँगा, तो that piece of paper will be defined by me, मेरे को पैसे लेने हैं एज बिल रिसीवेबल, और आपको पैसे मेरे को देने हैं तो आप क्या बोलोगे? बिल्स पेबल। तो डेटर कागज़ के टुकड़े को बिल्स पेबल बोलता है क्योंकि उसे पैसे देने हैं, और क्रेडिटर कागज़ के टुकड़े को बिल्स रिसीवेबल बोलता है क्योंकि उसे पैसे देने हैं। बातें समझ में आ गई? पक्का? चलिए, सो ये बातें सबको क्लियर हो गई थी, स्टॉक सबको समझ में आ गया था। अनसोल्ड कमोडिटी जो बच जाती है that is known as stock. मान लीजिए एप्पल वालों ने आईफोन 14 100 करोड़ पीस मैन्युफैक्चर किए, 15 लॉन्च होने से पहले एक लाख पीस बच गए हैं जो नहीं बिके, इसे क्या बोला जाएगा? स्टॉक, क्लोजिंग स्टॉक। बट हम जो इसकी डेफिनेशन पढ़ते हैं टाइम के हिसाब से, ये अकाउंटिंग ईयर के हिसाब से चलता है। अप्रैल फर्स्ट से मार्च थर्टी फर्स्ट के बीच में जो खरीदा वो परचेज, जो बेचा वो सेल, बट जो बच गया वही स्टॉक होगा। तो स्टॉक का मतलब सिर्फ़ गुड्स नहीं होते, रॉ मटेरियल भी फैक्ट्री के लिए एक तरह का स्टॉक ही होगा। तो अगर आपने एक कैफेटेरिया ओपन कर लिया थर्टी फर्स्ट मार्च के दिन, आपके पास कुछ ब्रेड बची हुई है, कुछ बटर, कुछ टी, कुछ कॉफी, कुछ sugar and many other items, even tissue paper भी अगर आपके कैफेटेरिया में पड़े हैं थर्टी फर्स्ट मार्च को, इन सब चीजों को आप क्या बोलेंगे? बट जो आपके कैफेटेरिया में एसी लगा है my dear, वो स्टॉक, क्योंकि स्टॉक होने के लिए गुड्स होना बहुत जरूरी है। क्या एसी गुड्स होगा? बट रिलायंस डिजिटल के शोरूम में पंद्रह एसी बिके नहीं अभी तक, उनके लिए एसी क्या होगा? उनके लिए एसी गुड्स होगा, नहीं बिका तो वो स्टॉक। इतनी बात समझ में आई या बिल्कुल सिर के ऊपर से उड़ गई? पक्का? चलिए लेट्स प्रोसीड फर्दर। रेवेन्यू मैं आपको बता चुका था, रोजमर्रा के जीवन में जो पैसा आएगा उसे क्या बोलेंगे? रेवेन्यू बोलेंगे। Any doubts on this?
पक्का? चलिए, आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। तो यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं किसी को? यहाँ तक कोई प्रॉब्लम किसी को? चलिए बच्चों तो रेवेन्यू शब्द का मतलब समझ में आ गया? रेवेन्यू शब्द का मतलब समझ में आ गया? नेक्स्ट प्रॉफिट ये तो मैथ्स में पढ़ा था। Selling price more than cost price और अकाउंटेंसी में सेलिंग प्राइस को क्या बोलते हैं? कॉस्ट प्राइस को या अब यहीं पे डेफिनेशन स्टार्ट होती है। आपने सौ रुपए अपने पड़ोसी को दे दिया। Is it an expense सौ रुपए पड़ोसी को झाड़ू लगवाने का दिया। It is an expense आपका पड़ोसी कह रहा है, क्यों सौ रुपए दे रहे हो और क्यों कह रहे हो हम झाड़ू लगाएँगे? तुम्हारी मम्मी बोलती रहती किसी काम के नहीं हो। हम साबित करना चाहते हैं कि तुम बहुत काम के हो। तो हमारे यहाँ झाड़ू लगाओ, सौ रुपए ले जाओ, फिर उनको जाके बताना, मुँह तोड़ जवाब देना। उसकी मम्मी उसका ही मुँह तोड़ेंगी, आपका ही मुँह तोड़ेंगी। समझ में आ गई बात? पक्का? कंफर्म चलिए तो क्या एक्सपेंस का मतलब है पैसे का payment? Cost of short term benefit. AC खरीदा ऑफ़िस में लगवाने के लिए असेट होता है, बट उसका electric bill short term benefit हर महीने आपको पे करना पड़ेगा। That is an expense. क्या मैंने बोला payment of electric bill? Bill आ गया, एक्सपेंस हो गया, चाहे पे हुआ हो चाहे ना हो। गॉट इट क्लियर? आपने अपने ऑफ़िस का इंटरनेट बिल पाँच सौ पचास रुपए देखा, आपने इंटरनेट हर महीने इस्तेमाल किया है, बट अभी आपने पे नहीं किया। Still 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 it is an expense. Pay किया तो बोलेंगे एक्सपेंस पेड, नहीं किया तो बोलेंगे एक्सपेंस अनपेड, ड्यू या आउटस्टैंडिंग, स्वाद अनुसार जो भी आपको अच्छा लगे आप बोल सकते हैं। अंडरस्टूड? या कॉन्सेप्ट अनुसार बोल लीजिए। चलें आगे। लॉस उल्टा हो जाएगा, बट इसके दो मीनिंग थे। दस रुपए का सामान बिक गया सात रुपए में, कितने का लॉस है? तीन रुपए का। मंगवाई थी मिठाई दीपावली में एम्प्लॉइज को बांटने के लिए, चूहा गटक गया पूरी की पूरी। इट्स योर गोडाउन में गुड्स पड़े थे, लॉकडाउन लगा, पूरे के पूरे एक्सपायर कर गए, बिक नहीं पाए मेडिसिन के केस में। इट्स अ बाढ़ आ गई, पूरी की पूरी जो चीनी थी वो शीरा बन गई। इट्स अ कोई बात नहीं सर, नई बिज़नेस अपॉर्चुनिटी है, अब बॉटल में भर के बेचेंगे जूस के नाम पे। इट्स अ लॉस. समझ में आई बात कि नहीं? समझ में आई बात? चश्मे की दुकान थी, ढेर सारे फ्रेम्स और ग्लासेस रखे थे, बट गवर्नमेंट ने ऐसा वैक्सीनेशन किया पैदा हुए बच्चे का कि आँख कभी वीक हो ही नहीं रही है, तो चश्मे वाले दुकानदारों क्या हो जाएगा? Simple as that.
चलिए तो हम असेट और लाइबिलिटी पे थे शायद। असेट्स के मैंने आपको एग्जांपल्स दे दिए थे और लाइबिलिटी कुछ कुछ होता है बताया था, आज हम साथ साथ करेंगे इसका। तो पहले असेट का ज़िक्र एक बार फिर से कर लेते हैं। आप एक बिजनेसमैन हैं, क्या है आप? और आपके पास एक बहुत बड़ा सा बिज़नेस एम्पायर सेटअप है। You have land and building जिसके अंदर फैक्ट्री में इंस्टॉल्ड है papa and mummy plant and machinery. Business का plant and machinery papa and mummy होता है, वो नहीं होगा तो बिज़नेस नहीं चलेगा। समझ में आ गई बात? कैश बॉक्स में कुछ कैश रखा है, कुछ गुड्स तैयार है बिकने के लिए गोडाउन में स्टॉक रखा है, कुछ कस्टमर्स से पैसे लेने हैं बट अभी तक लिए नहीं, कुछ ऐसे हैं जिनको उधार दिया है लिखा पढ़ी में, उनसे भी पैसे लेने हैं। There after क्या आप अपने कस्टमर्स को डील समझाने के लिए दरी में बैठाएँगे? कोई सुंदरकांड तो चल नहीं रहा है। Got it clear? Furniture होगा। ऑफ़िस में आपने इंस्टॉल करवाया हुआ है एयर कंडीशनर। ये सारी की सारी चीज़ें चल रहे हैं, आपका बिज़नेस ओन करता है, यस और नो। ये सारी चीज़ें आपको कहीं ना कहीं पैसा कमाने का बेनिफिट देती हैं, यस और नो। कैसे पैसा कमाएँगे समझ में आ गया? भाई लैंड एंड बिल्डिंग है तो उसके अंदर फैक्ट्री है, फैक्ट्री है तो फैक्ट्री में मशीन लगी है, मशीन है तो वो सामान बनाएगी, आप बेचेंगे, बेच के पैसे आएँगे तो प्रॉफिट कमाएँगे। समझे बात को? सर ये फर्नीचर कैसे बेनिफिट देगा? टिम कुक साहब आए, उन्होंने मीटिंग की सबसे पहले मोदी जी से, समझ में आ गया? उसके बाद उन्होंने मीटिंग किससे की? अंबानी जी, अडानी जी से। मेरे से मिलना चाहते थे बट क्लास थी, मैंने उनको अपॉइंटमेंट दिया नहीं। उसके बाद फिर गफ्फार मार्केट गए नई दिल्ली और मुन्ना मोबाइल से मिलना चाहते हैं। भाई तू ये डेढ़ सौ रुपए में मेरा आईफोन कैसे अनलॉक करता है ये बता जरा मेरे को, मेरे इंजीनियर तो सब कर नहीं पा रहे हैं, जस्ट अ जोक। उसके बाद वो आपसे मिलने आए। आप एक ऑर्फनेज चलाते हैं, किन बच्चों को रखते हैं आप? जिनके पापा मम्मी खराब रिज़ल्ट आने के बाद उनको घर से बाहर निकाल देते हैं। आप एक ओल्ड एज होम चलाते हैं, समझ में आई बात? किनको रखते हैं वहाँ पे? उन पेरेंट्स को रखते हैं जो अपने बच्चों को ढूँढने आए हैं, काफ़ी दिन से मिल नहीं रहे, भागे हुए क्रिकेट बोल के गए थे घर से। समझ में आई बात? अब टिम कुक साहब चाहते हैं कि वहाँ पे ऐसे एजेड लोगों के लिए, बच्चों के लिए एक स्पेशल मोबाइल फोन बनाए जाए एजुकेशन पर्पस के लिए। आपके साथ मीटिंग करना चाहते हैं, दरी में बैठाएँगे? नहीं सर, वो नाली के ऊपर बैठा देंगे सर। बिल्कुल नहीं, गॉट it clear? तो फर्नीचर पे बैठ के डील एग्जीक्यूट करेंगे। ऑफ़िस में बढ़िया ठंडी हवा है तो उसके लिए तो आपका बिज़नेस अपग्रेड होगा ना इन सब चीज़ों से। तो ये सब चीज़ें आपको कहीं ना कहीं पैसा कमाने का बेनिफिट देंगे। They all are existing, they should be existing in your business. अगर कस्टमर सारा पैसा देके चला गया, कोई बाकी नहीं है, क्या आप उसे डेटर बोलेंगे?
No. Land and building आपने बेच दिया जब है ही नहीं आपके पास, क्या वो आपकी बिलोंगिंग है? तो इनका एग्जिस्टेंस होना बहुत ज़रूरी है। और डेटर्स की बात करें तो आपको उनसे कुछ ना कुछ पैसे लेने हैं। हैं उनके पास बट लेने आपको हैं, तो किसकी बिलोंगिंग है? हमारी। फ़ीस आपके पास रखी है बट लेनी मेरे को है, तो किसकी बिलोंगिंग है? मेरी। तो आप भी क्या है मेरे? डेटर। समझ में आ गया? तो अगर मैं आपको कभी डेटर कहीं का बोलूँ तो आप मेरे को क्रेडिटर कहीं का बोल दीजिएगा। तो अब यहाँ पे असेट कोई इंसान हो सकता है डेटर के रूप में, कोई ऑर्गेनाइजेशन हो सकती है, कोई जगह हो सकती है, कोई चीज़ हो सकती है। तो असेट को याद रखने के लिए लोग तो इतना खुश हो गए इस नाम से, सोच रहे पापा मम्मी मेरा नाम ही पोपट रख दे, उसके बाद अब हो जाएँगे चौपट। तो समझ में आ गया असेट क्या होती है? पक्का? चलिए, तो लाइबिलिटी के लिए कुछ चीज़ें आपको समझा दें जो आपको बेनिफिट देंगी। जरा लिखना स्टार्ट करें लोग। Various examples for liabilities. ये एग्जाम्पल सिर्फ़ आपको गलती अवॉइड करवाएँगे चिल्ड्रन, ताकि आपसे गलतियाँ ना हो जाएँ। रेडी टू राइट? चलिए, सबसे पहला, Mister Alex the owner contributed cash rupees 10 lakh, furniture rupees 8 lakh, motor car rupees 6 lakh, computer rupees 2 lakh. Be quick, be quick. Thereafter, second example, bought goods on credit from Mr. Tim Cook, rupees 1 lakh. Thereafter, bought furniture on credit from Mr. Elite, rupees 3 lakh.
Salary due, within brackets people will write unpaid to an employee Mr. Knocker, rupees 10,000. Fifth example, electricity bill due to Delhi Electric Supply Company, rupees 8,000. And the sixth, telephone bill due to BSNL, rupees 5,000. I hope so the examples are well visible to everybody. So children, ये जो मिस्टर एलेक्स हैं, जब ये मनी कंट्रीब्यूट करते हैं बिजनेस में, तो हम इन्हें किस नाम से पुकारते हैं? Capital. Very good, very good, excellent answer. Thereafter हमने किससे गुड्स क्रेडिट पे खरीदे? Mister Tim Cook. और फर्नीचर किससे क्रेडिट पे खरीदा? Mister Elite. और नौकरी करवाई मिस्टर नौकर से, बट उसको पैसे नहीं दिए। इलेक्ट्रिक बिल किसे पे करना है? दिल्ली इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी। और टेलीफोन बिल किसको पे करना है? सो चिल्ड्रन, ये persons and organizations to whom the business is liable to pay money, in organizations को आप क्या बोलेंगे? Liabilities. और ओनर ने बिजनेस में पैसे लगाए हैं, ये भी बेचारा कल को अपने बिजनेस से पैसे लेके जाएगा, तो बिजनेस के ऊपर टिम कुक जी एक बोझ है, यस और नो? मिस्टर एलीट भी बिजनेस के लिए एक बोझ है, यस और नो? मिस्टर नौकर भी एक बोझ है, पैसे देने हैं हमने इनको, यस और no? Delhi electric supply company भी एक बोझ है, यस और नो? और बीएसएनएल भी एक बोझ है, यस और नो? ये सारे बोझ बिजनेस में क्या बोले जाते हैं? लायबिलिटी। सुनाई पड़ गई बात? जरा ये सप्लाई की स्पेलिंग ठीक कर लेते हैं। It's S U not S Y.
समझ में आ गई बात? एंड एक बहुत बड़ी बात मैं आपको बता रहा हूं, capital is also a liability children. लोग कहेंगे सर ऐसा क्यों? बड़ी सिंपल सी बात है, हर वो चीज जो बिजनेस के सिर पे एक बोझ है वो बिजनेस के लिए क्या है? तो business is suppose to pay money to Tim Cook, Elite, Mister Naukar, Delhi Electric Supply and BSNL. Yes और no? Is the business not liable to pay the money back to Mister Alex जिन्होंने लगाया? क्यों? इसका भी तो पैसा बिजनेस को वापस करना पड़ेगा। तो बिजनेस एक अलग आइडेंटिटी होता है और बिजनेसमैन अलग। तो हर वो ऑर्गेनाइजेशन, हर वो इंसान जिसने बिजनेस में कंट्रीब्यूशन किया है, business is having the responsibility to pay the money back to these people. Yes और नो? यस और नो? तो ये सारे के सारे लोग कौन होंगे? वेरी गुड। तो we can say business owes certain obligations to Mister Alex, क्योंकि उन्होंने पैसा लगाया, टू मिस्टर टिम कुक, उन्होंने भी पैसा लगाया, टू मिस्टर एलीट, इन्होंने भी पैसा लगाया, टू मिस्टर नौकर, इन्होंने भी अपनी सर्विसेज दी हैं, to electric supply board as well as to BSNL. तो business is liable to pay money to them. In organisations ने, इन लोगों ने हमारे बिजनेस में पैसा लगाया है। तो please don't assume cash as a liability, furniture, motor car, computer, goods, furniture, ये सब में से कोई भी लायबिलिटी नहीं है। लायबिलिटी कौन है? Tim Cook, Elite, Naukar, Delhi Electric Supply and as well as capital representing the owner is also a. तो हर बोझ आपके सिर पे जो भी बिजनेस में होगा वो आपके लिए क्या होगा? लायबिलिटी। और लायबिलिटी कोई पर्सन होगा, लायबिलिटी कोई ऑर्गेनाइजेशन होगा, कोई चीज कभी भी लायबिलिटी नहीं होगी। तो अगर आपने चाट के ठेले पे जाके चाट खाई 500 की और चाट वाले को पैसे नहीं दिए, so that chaat is not your liability. Who is your liability? Munna chaat वाला। हलवाई की दुकान से मिठाई खरीदी और उसको पैसा नहीं दिया आपने, who is your liability? Raju हलवाई है। मुन्ना तो चाट वाला था ना, हलवाई राजू है। दवाई की दुकान से आपने दवाइयां ली बट अभी पैसे नहीं दिए, कह रहे पेशेंट जिंदा रहेगा तो देंगे, तो दवाई लायबिलिटी है कि so called medical store liability है? ए वन मेडिकल स्टोर वाला आपकी लायबिलिटी है, दवाई लायबिलिटी नहीं है। चश्मा लिया और कह रहे हैं एग्जाम में पेपर सही से पढ़ पाएंगे तो आके पैसा देंगे, वहीं तो नहीं देंगे, तो लायबिलिटी कौन है, चश्मा या शॉपकीपर? लेंस का, टाइटन आई, आई स्टोर, ये सब जग्गी ऑप्टिकल्स आपके लायबिलिटी की कैटेगरी में आएंगे। समझ में आई बात कि बिल्कुल नहीं आई बात? पक्का? आपको मम्मी ने बहुत बढ़िया डिश बना के दी खाने की, आपने खाई, बट नालायकों ने अभी तक thank you नहीं बोला है, पाए लागू नहीं किया है, तो लायबिलिटी कौन है? वो खाना जो आपने ठूसा या मम्मी जिन्होंने बनाया?
मम्मी। नहीं समझ में आई बात? समझ में आ गई बात? Please update this very quickly. अगला एग्जाम्पल है children, cash, computer, furniture, motor car, goods, furniture, salary, electricity bill, telephone bill, ये सारी की सारी जो भी चीजें आपको नजर आ रही हैं, इनमें से कुछ भी लायबिलिटी नहीं है। वो क्या है मैं ये भी आपको बता दूँगा। ये सब तो असेट की कैटेगरी में चला जाएगा। जो बचेंगे गुड्स स्टॉक वो असेट होगा, जो बचेंगे वो असेट होगा। तो अभी ये बचा नहीं, अभी सिर्फ खरीदा है। समझ में आ रही बात? फर्नीचर असेट होगा, salary, electric bill, telephone bill आपका एक्सपेंस होगा। ये शॉर्ट टर्म बेनिफिट दे रहा है आपको। समझ में आई बात? तो यहाँ पे नोट डाउन कर लीजिए, फायदे की चीज है। This is your asset. Goods जब कल को बच जाएँगे तो आप उन्हें स्टॉक बोलेंगे, then it would classify to be an asset. Furniture asset है, salary, electric bill and telephone bill क्या है? एक्सपेंस है। तो हर वो ऑर्गेनाइजेशन या पर्सन जिसे पैसे देने हैं is a liability. हमारा बिजनेस जिन्हें पैसे देगा। आपने एप्पल वालों से 1000 मोबाइल फोन्स खरीदे, आईफोन 14, अपने एम्प्लॉइज को ईद पे गिफ्ट देने के लिए, दिवाली पे गिफ्ट देने के लिए, दुर्गा पूजा पे गिफ्ट देने के लिए। अब लोग कहेंगे सर ऐसा ऑर्गेनाइजेशन कौन सा, हम ही यही नौकरी कर ले, सैलरी मिले ना मिले आईफोन मिल जाएगा, उसको बेच के सैलरी बराबर पैसा आ जाएगा। एप्पल वालों को हमने पैसे अभी तक नहीं दिए, तो हमारी कंपनी का नाम है संकट मोचन लिमिटेड, हमको एप्पल को पैसा देना है। तो संकट मोचन वालों के लिए एप्पल क्या हो गया? लायबिलिटी। बट आईफोन लायबिलिटी नहीं होगा। तो याद रखिएगा, हमेशा याद रखिएगा, एकदम धमाकेदार कॉन्सेप्ट है, नहीं तो हर बार गलती करेंगे। Liability can be any person, liability can be any organisation. 100 crore रुपए के प्रॉफिट पे 35 करोड़ आपका टैक्स बना, which you are supposed to pay to the income tax department, but अभी आपने पैसा दिया नहीं है। तो for your business income tax department is what? Liability. जैसे इलेक्ट्रिक बिल ड्यू है, टेलीफोन बिल ड्यू है, सैलरी ड्यू है, वैसे ही आपका टैक्स पेमेंट भी ड्यू है। समझ में आई बात? तो ऑफिस में इलेक्ट्रिक बिल आ गया, पापा ने आपको बोला जाके जमा कर देना, और आप चले गए बर्थडे की दोस्त में फ्री का खाना कटकने के लिए, और आप भूल गए। इलेक्ट्रिक बिल इज योर, दोस्त के बर्थडे में तो चले गए बट उसको गिफ्ट नहीं दिया है। दोस्त इज ऑल्सो अ, समझ में आई बात कि नहीं? चले आगे, सबने इसको लिख लिया, कोई डाउट तो नहीं आता? चलो।
सो, अब चलते हैं बच्चों what is called as type of assets. Air conditioner installed in principal's office, chalk duster in a classroom, दोनों में से किसकी एज ज्यादा होती है? एसी ज्यादा लॉन्ग टाइम चलेगा और चॉक डस्टर झटपट खत्म हो जाएगा। कुछ बच्चे तो घर से टिफिन में नमक कम लेके जाते हैं और चौकी बुरादा डाल लेते हैं, कुछ ब्रेड लेके जाते हैं बीच में चौक लपेट के खा लेते हैं, फीस दिए स्कूल में। समझ में आई बात? तो जो असेट्स लॉन्ग लिव्ड होती हैं बच्चों, बिजनेस की लैंग्वेज में, अकाउंटेंसी के लैंग्वेज में, we use to call them up till 2013 fixed assets. 2013 से लेकर 2021-22 तक नॉन करंट बोलते थे, और अब उनका एक नया नाम आ गया है property plant and equipment comma intangible assets. Sir ये ऐसा क्यों, सर ये बदलाव क्यों हो रहा है? भाई बदलाव तो होता ही रहेगा। कुछ समय पहले बच्चे बोलते थे चश्मा टूट गया, फिर बोलते थे स्पेक्स टूट गए, फिर बोलते थे ऑप्टिकल लेंस टूट गया। मतलब लगभग एक है, लोगों के हिसाब से डेफिनेशन फर्क है। जब अकाउंटेंसी बनी years ago, fourteen century, fourth century and all that में, लोग बोलते थे कि भाई हर वो जायदाद जिसकी उम्र शॉर्ट है उसे बोला जाएगा शॉर्ट लिफ्ट, तो बोलेंगे बोलेंगे, बट शॉर्ट लिफ्ट का एक नाम था चिल्ड्रन, that is, ये नहीं कि जिसको छू के करंट लगे ये करंट असेट हो गया, तो स्विच आ गया, इलेक्ट्रिक बोर्ड आ गया, ट्यूब लाइट आ गया, स्टेबलाइजर, ऐसा कुछ नहीं है। जिन असेट्स की लाइफ शॉर्ट होती है it is known as, sir short होती है मतलब मर जाते हैं, अरे नहीं भाई, जिन्हें आप कैश में एक साल के अंदर इजिली कन्वर्ट कर ले वो होती है करंट असेट। क्या होती है? और जो असेट्स कैश में जल्दी से कन्वर्ट ना हो पाए एक साल के अंदर, we call them as what children? Fixed assets. 2013 में हमारे देश में कंपनीज एक्ट नया बना, पुराना 1956 का था, नया 2013 में बना। क्यों बना? ट्वेल्थ क्लास में पूरा मैं आपको उसका स्टोरी सुनाऊँगा, बट अभी बस आप थोड़ा सा ये समझ लीजिए, इंटरनेशनल अकाउंटिंग प्रोसीजर्स हम अडॉप्ट कर रहे हैं, इसलिए हमको अपने कानून में अमेंडमेंट करना पड़ा। Are people understanding what I mean to say? जैसे पहले कैपिटल पनिशमेंट का बहुत रूल था और लोगों को सजाए मौत बहुत दी जाती थी, बट देखा गया कि सोसाइटी में उसकी वजह से बहुत ज्यादा डिस्टर्बेंसेस हो गए, लोग जज के अगेंस्ट हो जाते हैं, जो जज इस तरह की फांसी पे चढ़ाने की पनिशमेंट दे तो उसको कम करके उम्र कैद कर दिया गया भाई बारह चौदह बीस साल वगैरह वगैरह। What it clear? तो भाई सोसाइटी की जरूरत के हिसाब से चेंजेस चलते रहते हैं। तो कंपनीज एक्ट जब 2013 में आया तो हमने फिक्स्ड असेट का नाम बदल के क्या रख दिया?
नॉन करंट, क्योंकि अमेरिकन कॉन्टेक्स्ट में और यूरोपियन कॉन्टेक्स्ट में हम इसे यूज करते थे। तो सोचा कि वो कंपनी जब इंडिया बिजनेस करने आए तो सेम प्रैक्टिसेस फॉलो करें। तो फिक्स एसेट चलता था 30 अगस्त 2013 तक। थर्टीएथ अगस्त 2013 में जब नया कंपनीज एक्ट आया तो ये वर्ड रिप्लेस होके क्या बन गया? Non current. Last year Institute of Chartered Accountants of India, जो सीए कोर्स इंडिया में चलाते हैं, अकाउंटिंग पॉलिसीज बनाते हैं, उन्होंने इसका नाम बदल के क्या रख दिया? Property plant and equipment comma intangible assets. तो जो आईएससी के स्टूडेंट्स थे उन्होंने तो 2023 के पेपर में इसे यूज किया है। सीबीएसई में अमेंडमेंट इस साल आया है तो वो लोग इस साल से इस्तेमाल करेंगे। गॉट इट क्लियर? तो बीच में जब कुछ चेंजेस होते हैं तो बोर्ड्स बीच बीच में सर्कुलर्स भेजते हैं और टीचर्स को बोलते हैं कि आप ये चेंजेस अप्लाई कर लीजिए। बात समझ में आई? तो अब अगर आपने लेटेस्ट इलेवेंथ क्लास की कोई बुक खरीदी हो तो शायद आपको नॉन करंट असेट नहीं नजर आएगा, फिक्स असेट तो हिस्ट्री हो चुका है, आपको नजर आएगा property plant and equipment comma intangible asset. Sir इसमें सब कुछ आ जाएगा? बिल्कुल। प्रॉपर्टी के अंदर land and building, furniture, motor car, सभी तो प्रॉपर्टी है हमारी, सब आ गया। प्लांट एंड इक्विपमेंट के अंदर फैक्ट्री का plant and machinery, RO water purifier, installation system, AC का, और उसके बाद फिल्ट्रेशन प्लांट, सब आ गया। और इंटैंजिबल में क्या आएगा थोड़ी देर में भी बात करेंगे हम उसकी। समझ में आ गई बात? तो लैंड एंड बिल्डिंग एक कॉलोनाइजर के लिए, एक बिल्डर के लिए क्या लॉन्ग टर्म असेट होता है? वो तो झटपट खरीदेगा और झटपट किसी को बेच देगा, उसका तो रोजमर्रा का काम है। तो बिल्डर और कॉलोनाइजर के लिए plant and machinery, land and building को क्या बोला जाएगा? करंट असेट। बट जिस बिल्डिंग में बिल्डर का ऑफिस है उसे भी बेच देंगे। आर दे नोमैटिक पीपल? आज यहाँ तंबू लगाओ, कल वहाँ तंबू लगाओ, ऑफिस तो भाई फिक्स रहेगा। भाई डीएलएफ वालों का ऑफिस है, अपने इलाहाबाद में आर थ्री एलटीएन का ऑफिस है, विनायक ग्रुप का ऑफिस है। क्या हर दो महीने में ऑफिस चेंज होता रहता है? वो लेबर मेसन वर्कर थोड़ा है, आज यहाँ काम मिला, यहाँ झोपड़ी लगाओ, कल वहाँ लगा लो, तो इनका ऑफिस फिक्स रहेगा। तो ऑफिस की जो बिल्डिंग है it is non current, it is non current. But बाकी जो बेचने के लिए इन्होंने लैंड, बिल्डिंग, प्लॉट, अपार्टमेंट खरीदा है, it is what? Current asset. I hope so I am not fast. समझ में आ रहा है? फैक्ट्री के अंदर जो प्लांट एंड मशीनरी है, सर हमारे घर में भी प्लांट एंड मशीनरी है। बच्चे से पूछा मैंने, क्या कैसे? कह रहे सर वो मिक्सर ग्राइंडर है ना। मिक्सर ग्राइंडर घर के अंदर प्लांट एंड मशीनरी नहीं है, बट कैफेटेरिया में, रेस्टोरेंट के किचन में it is as good as plant and machine. समझ में आया? Then we have what? Car के शोरूम के लिए मोटर व्हीकल शॉर्ट लिव्ड है, लॉन्ग लिव्ड है? कार के शोरूम के लिए वंशी बताइए, कार के शोरूम के लिए मोटर कार शॉर्ट लिव्ड है कि लॉन्ग लिव्ड है? कैसे शॉर्ट लिव्ड है? कार आएगी बिक जाएगी, बट डेमो कार।
लॉन्ग लिव्ड है। तो डेमो कार जाएगा नॉन करंट की एसेट में। Got it clear? But जो गाड़ियाँ बेचने के लिए आई है वो वेरी गुड। आपकी दुकान है फर्नीचर खरीदने बेचने की, तो आपके लिए फर्नीचर क्या होगा? Short lived current asset. But जो फर्नीचर आप खुद यूज कर रहे हैं अपने बैठने के लिए, वो लॉन्ग लिव्ड होगा। बातें समझ में आ रही है? तो तोते की तरह रटना नहीं है, किस तरह का बिजनेस एंटरप्राइज है डिपेंड ये करता है। तो किसी ऐसी दुकान पे जहाँ पे बर्तन, मिक्सर ग्राइंडर बिकते हैं, उनके लिए it is all current asset. Got it clear? But एक केटरिंग सर्विस वाले के लिए, एक बैंक्वेट हॉल वाले के लिए कटलरी क्या हो जाएगी? लॉन्ग लिव्ड बोल सकते हैं, नॉन करंट बोल सकते हैं, क्योंकि लॉन्ग टाइम चलेगी। कौन सा स्टॉक? किस चीज का स्टॉक है? जो सामान हम बेच रहे हैं उसी का स्टॉक होगा, वो तो अगले साल झटपट बिक ही जाएगा, तो it is current asset. End of the year आपकी दुकान पे पचास हजार का सामान बचा है, क्या दस साल तक पड़ा रहेगा? सर इतनी मनहूस किस्मत है हमारी, तो ये दस साल तक नहीं पड़ा रहेगा। हाँ, कुछ होता है जो नहीं बिकता कभी कभी, तो उसे डेड स्टॉक बोलते हैं, बट सॉरी टू से वो नॉन करंट नहीं होगा। फिर आप उसको सेल वगैरह में, घाटे नुकसान में या अपने एम्प्लॉय को फ्री में दे देते हैं। जैसे मान लीजिए आपका बिजनेस है केक पेस्ट्री का, तीन दिन लाइफ है इसको बेचने की, तीसरे दिन पाँच पेस्ट्री बच गई, तो आप क्या करेंगे? सर अपना बर्थडे मना लेंगे, घर लेते आएँगे। आपका दवाई का बिजनेस है, कुछ दवाई बच गई, एक्सपायरी डेट है परसों उसकी, घर वाले सब आज खा जाएँगे कि पैरासीटामोल की गोली, लो खा लो, कल को बुखार होगा तो पहले से खाए रहेगा तो अच्छा होगा, पुदीना हरा खा लो, पहले से ही पेट ना खराब हो, इनो पी जाओ। क्या ऐसा होता है? उसको फिर आप फेंक देंगे and that becomes your loss, that becomes your, नहीं समझे बात को? तो सबको समझ में आ गया what is called as non current और फिक्स असेट। तो आगे जरा अपनी शीट में इसको अटैच कर लें, property plant and equipment comma intangible. Quickly आते हैं शॉर्ट लिव्ड असेट पे। तो शॉर्ट लिव्ड असेट वो होती है जिसकी उम्र बहुत कम होती है। सो डेटर्स जैसे ही आपको पैसा दे जाएँगे, they won't be your debtors anymore. जो लिखा पढ़ी प्रॉमिस जिन्होंने किया था पैसा देने को, as soon as they give you the money, वो कागज का टुकड़ा आप दो रुपए किलो की रद्दी है बस। गोडाउन में पड़ा हुआ stock is also what, short lived और लॉन्ग लिव्ड? कैश बॉक्स में जो कैश पड़ा है और बैंक में जो पैसे पड़े हैं वो भी झटपट आप निकाल लेंगे कि नहीं? समझ में आ गया? तो all these are called as what? Bank balances का मतलब please do not get confused with fixed deposit. Long lived होता है, ये इन्वेस्टमेंट होता है, क्योंकि ये पैसा आपको तुरंत नहीं मिलेगा। समझे बात को? पक्का? चलिए फर्दर क्लासिफिकेशन हमारे पास टैंजिबल, इनटैंजिबल एंड ज्योग्राफी सबने पढ़ी होगी। People must have heard about non renewable resources, सुना है? ऐसे रिसोर्सेज जिसको हम रिन्यू नहीं कर सकते। It could be called as mines, oil wells, mineral deposit, coal deposits and gold deposit. क्या ये रिन्यू हो सकते हैं? सर फोटोकॉपी कर लीजिए इनकी, पॉसिबल है? बिल्कुल नहीं। तो इस चीज को हम अकाउंटेंसी की लैंग्वेज में क्या बोलते हैं? कुछ बच्चों के दिमाग में बात आ रही होगी, सर क्यों इनका क्लासिफिकेशन किया जा रहा है? इंसान और जानवर का क्लासिफिकेशन अगर नहीं करेंगे तो अपना इलाज हम करा लेंगे वेटनरी सर्जन से और अपने टॉमी और मोती का इलाज डॉक्टर त्रिहण से कराने पहुँच जाएँगे। तो क्लासिफिकेशन समझना इसलिए जरूरी है, आगे चल के जब आप इनका रिकॉर्ड मेंटेन करेंगे तो वेस्टिंग असेट्स का रिकॉर्ड मेंटेन करने का तरीका अलग है, करंट असेट्स का रिकॉर्ड मेंटेन करने का तरीका अलग है। जब आपकी साइकिल पंचर होती है, क्या आप कार पंचर वाले के पास पहुँच जाते हैं? पता लगा उसने मशीन से हवा भर गई, भड़ाम से आवाज आई, गए थे साइकिल ठीक करवाने और दिवाली मन गई वहाँ पे। गॉट it clear? अगर आपको जुकाम लगा होगा, क्या आप मेदांता चले जाएँगे? रईस आदमी है सर, एब्सोल्युटली not. किसी को मान लीजिए कैंसर का इलाज कराना है तो होम्योपैथिक स्टोर पे जाएगा, पक्का उसका पुनर्जन्म हो जाएगा। तो वही चीज यहाँ पे भी है, सुटेबिलिटी प्रिंसिपल। What suitability? तो वेस्टिंग असेट की लिखा पढ़ी अलग तरीके से है और इनटैंजिबल की अलग तरीके से और टैंजिबल की अलग तरीके से। तो लेट्स अंडरस्टैंड टैंजिबल असेट होती क्या है। किसी भी ऐसी जायदाद को जिसको आप टच कर सकते हैं, छू सकते हैं, जिसका फिजिकल एग्जिस्टेंस है, क्या है? Land and building, plant and machinery, furniture, stock, cash, vehicles and many more. इनको देख सकते हो, इनको छू सकते हो, टच कर सकते हो, इनका फिजिकल एग्जिस्टेंस है, तो इन्हें क्या बोला जाता है? टैंजिबल। समझ में आया? समझ में आया? सर ये इनटैंजिबल क्या होता है? जिसे आप महसूस कर सकते हैं। सर हम बिल्कुल नहीं महसूस कर पा रहे हैं सर कॉन्सेप्ट को, ध्यान से सुनिएगा। मम्मी ने एक बेलन मारा घुमा के, टैंजिबल असेट। मम्मी का खौफ, डर, आँख ऐसी बड़ी बड़ी हो जाना मेढक की तरह, ये सब क्या है? इनटैंजिबल। अब मैं आपको एक ज्ञान देता हूँ। आपने जैगवार लैंड रोवर का नाम सुना है? फोर्ड वालों की कंपनी है। रिसेंटली कुछ साल पहले इसे इंडिया में टाटा वालों ने वर्ल्ड वाइड खरीद लिया। तो अब जब टाटा वालों ने इनको पैसा देने की बात आई तो टाटा वालों ने बोला आपकी फैक्ट्री का लैंड एंड बिल्डिंग, फैक्ट्री की मशीनें, फर्नीचर, जितना रॉ मटेरियल है और जितनी गाड़ियाँ तैयार हैं, ये सब मिला के चालीस हजार करोड़ रुपए है। कितना? बट ये लोग टाटा वालों से बोल रहे हैं हमें फोर्टी फाइव थाउजेंड करोड़ रुपीस दीजिए। They are demanding more money और इक्वल मनी। किस बात का पैसा मांग रहे हैं? हमारी रेप्यूटेशन है बाजार में, वो भी तो आज के बाद आपको एडवांटेज देगी। हमारे पास कुछ डिजाइन्स का पेटेंट रजिस्टर्ड है, आप ही तो इस्तेमाल करके गाड़ी बेचेंगे। और वो जो शेर है कूदता हुआ, पूरा कूद नहीं पाया, मैंने उसको पॉज कर दिया था। जो ट्रेडमार्क है उससे आप बिजनेस करेंगे, हम नहीं करेंगे। हमारे पास टेक्नोलॉजी कैसे हमने डेवलप की, इंजन का मैन्युफैक्चरिंग प्रोसीजर पूरा लिखा हुआ है, इसका कॉपीराइट भी आप ही इस्तेमाल करने वाले हैं।
और जो हमारा जैगवार, इवॉक, ये सब गाड़ियों के नाम है, S F twenty and all brand name, इससे आप गाड़ी बेच के पैसा कमाओगे, हम नहीं कमाएँगे। तो इन सब चीजों के लिए एडवांटेज जब आपको मिलेगा तो आपको इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी, और हम आपसे इसके पाँच हजार करोड़ अलग से मांग रहे हैं। तो आपने मैकडोनल्ड का फ्रेंचाइज लिया अपने शहर में, बीस लाख रुपए कंपनी वाले मांग रहे हैं, फर्नीचर वगैरह सब मिला के सोलह लाख रुपए का है बस। कितने पैसे एक्स्ट्रा मांग रहे हैं? चार लाख रुपए उनके नाम का आपको देना पड़ रहा है, जिसको देखकर कस्टमर आएगा। आप मैकडोनल्ड्स के नाम से ओपन कर लीजिए स्टोर और मैकडोनल्ड से बढ़िया बर्गर बेचिए। मैं चैलेंज करता हूँ दस साल में भी आप उनकी सेल को क्रॉस नहीं कर पाएँगे, क्योंकि मैकडोनल्ड जाने की सिर्फ रीजन बर्गर नहीं होता, कहीं ना कहीं आपके मन में ब्रांड वैल्यू है उसकी। अगर मैं आपसे कहूँ कि मेरे ही मौसा जी की फैक्ट्री है जूते की और वही वुडलैंड को शूज बना के देते हैं, मैं जितना भी आपको बोल दूँ, दिखा भी दूँ कि देखिए वुडलैंड का जूता यहाँ मैन्युफैक्चर हो रहा है, आप क्या बोलेंगे? डुप्लीकेट है सर। तनिष्क क्या सारी ज्वेलरी खुद से बनवाता है? कुछ खुद बनाते हैं और कुछ दूसरे सप्लायर से खरीदते हैं। क्या कल्याण ज्वेलर्स अपनी सारी ज्वेलरी खुद बनवाते हैं? नो, अलग अलग जगह से खरीदते हैं। मारुति या टोयोटा की गाड़ियों में जो सामान लगा होता है, क्या सब खुद मैन्युफैक्चर करते हैं? इंजन फिएट वालों का होता है, टायर जेके या मिशलिन से खरीदते हैं, ब्रेक सिस्टम टीवीएस ग्रुप से खरीदते हैं, असेंबलिंग परफॉर्मेंस उनका अपना होता है। तो अगर आपको मैं लाख बोल रहा हूं मेरे मौसा जी की फैक्ट्री है वुडलैंड के शूज बनाने की, वुडलैंड का टेन परसेंट प्रोडक्शन वो उनको देते हैं, मैंने दिखा भी दिया आपको, तब भी वो भरोसा नहीं आएगा और आप स्टोर से ही खरीदेंगे जाके। उस फेथ का, उस रेप्यूटेशन का कंपनी आपसे पैसा लेती है जब उनका फ्रेंचाइज सेंटर ओपन करते हो। तो इन चीजों को आप देख नहीं सकते, आप सिर्फ महसूस कर सकते हैं। बच्चे कह रहे हैं सर आपकी कोचिंग का फ्रेंचाइज हम जुपिटर में खोलना चाहते हैं, मार्स में। मैंने कहा ठीक है, मैं फर्नीचर वगैरह, laptop, mobile phone, digitiser, screen सब सेटअप करवा दूँगा। सौ करोड़ का सेटअप है, बट मेरे को एक सौ दस करोड़ रुपए चाहिए। किस बात का मैं आपसे पैसा मांग रहा हूं एक्स्ट्रा? गुडविल, रेप्यूटेशन, नेम। और जितने बच्चे पढ़ेंगे पर स्टूडेंट टेन परसेंट फीस मेरी होगी, क्योंकि मैं स्टडी मटेरियल दूँगा, बीच बीच में आके लेक्चर भोगूँगा उनके सामने। समझ में आया? न्यूज़पेपर के ऊपर लिखा होता है द टाइम्स ऑफ इंडिया, क्या मैं इस नाम से न्यूज़पेपर छाप सकता हूँ? मैं झाड़ू बना सकता हूँ इस नाम से, बट न्यूज़पेपर नहीं छाप सकते। It is known as masthead. Sanjeev Kapoor ji का नाम सुना है, खाना खजाना वाले? इनके पास रेसिपी है चाइनीज छोला भटूरा। व्हाट? ये कैसा छोला भटूरा होता है, बताया जाएगा आपको। क्या आप अपने रेस्टोरेंट में बिना उनकी परमिशन के रेसिपी बना सकते हैं? It is known as know how. क्या आप कोल्ड ड्रिंक की मैन्युफैक्चरिंग कर सकते हैं? बिल्कुल, बट पेप्सी और कोक के नाम से नहीं बेच सकते, क्योंकि ये ट्रेडमार्क, ब्रांड नेम बनाने की विधि, जो रेसिपी का प्रोसीजर है, ये कोक वालों ने अपने नाम पे रजिस्टर कराया है। एमडीएच मसाला एक मसाला बनाता है, आपने पूरे इंग्रेडिएंट चोरी कर लिए, एग्जैक्टली वैसा ही टेस्ट मार्केट में लोगों को सीडीएच के नाम से देने लग गए। एमडीएच वालों ने केस कर दिया आपके ऊपर, क्योंकि बिना उनसे पूछे आपने उनका नो how बनाने का तरीका चुराया है। तो इन एसेट्स को क्या बोलते हैं?
Intangible assets. और अगर हम कानून की भाषा का प्रयोग करें तो they are known as intellectual property rights. What? दिमाग से उपजी हुई प्रॉपर्टी। What? उपजी मतलब which incepted from your brain. खोपड़े में बात गई कि नहीं गई? पक्का? चलिए put it fast. तो am I allowed to move further? यहाँ तक कोई शक या सवाल, कोई संकट या समस्या? चलिए, तो ये सब डेफिनेशंस लिखी हुई है, जितना मैंने बड़बड़ाया है अभी, इसको पढ़िएगा जरूर आप लोग। अब आते हैं टाइप ऑफ, तो सबसे पहले लायबिलिटी पे कुछ लिख लीजिए, responsibilities oblique obligations oblique owings of the business. तो बिजनेस के ऊपर जो भी बोझ है वो बिजनेस के लिए लायबिलिटी है। आपने अपने फ्रेंड से बोला था टेंथ क्लास में, यार सौ रुपए दे दे, मैं तेरे को कुछ टाइम बाद पैसे वापस कर दूँगा। That hundred rupees not a liability. Your friend in need is friend indeed, he is your liability. समझ में आ गया? तो उसका नाम अगर राजू हो तो उसका नाम लायबिलिटी मत रख दीजिएगा, फोन पे सेव किया हुआ नंबर लायबिलिटी। समझ में आई बात कि नहीं? समझ में आई बात? चलिए, तो सबसे पहली लायबिलिटी क्या बच्चों नजर आ रही है आपको? तो लायबिलिटी भी दो तरह की होती है, one is called as long lived and other is called as, sir ये चेंज नहीं हुआ? नहीं, ये वैसा ही चल रहा है अभी। तो घर में जब पार्टी वगैरह होती है, सबसे लास्ट में कौन एग्जिट करता है? होस्ट। गोस्ट चले गए पहले, होस्ट लास्ट तक रहते हैं। तो बिजनेस में सबसे एंड तक कौन रहेगा? अगर बिजनेस बंद भी हो जाता है तो बिजनेसमैन। और आप बिजनेसमैन को किस नाम से पहचानते हैं? वेरी गुड, तो यहाँ पे प्लीज लिख भी लीजिए, बार बार आपको मैं एहसास दिलाता रहता हूँ इन चीजों का। तो बिजनेसमैन ने बेचारे ने जो पैसा लगाया चिल्ड्रन, वो पैसा भी कहीं ना कहीं कल को उसको बिजनेस से वापस मिलेगा। अज्यूमिंग कि बिजनेस बहुत साल बाद, सौ साल बाद या एक हजार साल बाद कभी भी अगर बंद होता है तो उसको पैसे वापस मिलेंगे। लिटरली कभी बिजनेस बंद नहीं होते, चलते हैं। तो बिजनेसमैन यही सोचता है कि मैं इसे लॉन्ग टर्म चलाऊँगा। मैं क्या सोच रहा हूँ, आपको एक महीने पढ़ाऊँगा फीस लेके भाग जाऊँगा? Not at all. Businessman क्या सोचेगा, बस एक बार सामान बेचना है, कस्टमर को चिपकाना है, फिर भाग जाएँगे। उसका आइडियोलॉजी होता है कि वो बिजनेस लॉन्ग टर्म करेगा, अभी वो कर रहा है, कल को फिर उसकी अगली जनरेशन, फिर उसकी अगली जनरेशन एंड सो ऑन। ना संभाल पाए तो मेरे नाम कर दीजिएगा बिजनेस, मैं संभाल लूँगा।
समझ गए? पक्का? चलिए तो ओनर भी बिज़नेस के लिए क्या है? एक तरह की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। बिज़नेस ने पैसे लिए हुए हैं, बिज़नेस के ऊपर एक बोझ है, it's an obligation. समझ में आ गई बात? Then children, हमने बैंक से कोई लोन ले लिया। सर ये क्या लिखा हुआ है? देव दयास है क्या सर ये? डिबेंचर और बॉन्ड, ये सर्टिफिकेट्स होते हैं। जब आपसे कोई कंपनी उधार मांगती है लॉन्ग टर्म के लिए, तो वो आपको एक कागज़ का टुकड़ा देती है जिसको क्या बोला जाता है? और अगर यही काम कोई गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन करे तो हम उस कागज़ के टुकड़े को क्या बोलेंगे? Bond, Fevi bond, Fevikwik, no no no. तो इंडियन रेलवेज ने दस हज़ार रुपए आपसे उधार लिया और आपको एक कागज़ का टुकड़ा दे दिया, it is known as a bond. Reliance, Wipro, Tata, Infosys, ये पब्लिक कंपनीज़ प्राइवेट सेक्टर की है। मेरा शब्द ध्यान से सुनिएगा, पब्लिक कंपनी प्राइवेट कंपनी नहीं है, it's a public company, क्योंकि शेयर बेचकर पब्लिक से पैसा लिया इन्होंने। Public company private sector. Bharat Sanchar Nigam limited, MTNL, SBI, public sector की पब्लिक कंपनी, पब्लिक सेक्टर की तो कंपनी पब्लिक भी होती है, प्राइवेट भी होती है। Will take up a lecture on this exclusively. Sector private भी होता है और पब्लिक भी होता है। Government inter college GIC, public school है पब्लिक सेक्टर का। Delhi public school public school है बट प्राइवेट सेक्टर का, गवर्नमेंट इंटरवेंशन नहीं है। समझ में आ गई बात कि नहीं? तो इंडियन रेलवेज ने अगर आपसे पैसे उधार लिए तो आपको जो कागज़ का टुकड़ा देंगे उसे क्या बोलेंगे बच्चों? James Bond, bond. Reliance, Wipro, Tata, इन सबने अगर आपसे उधार लिया और कागज़ का टुकड़ा दिया तो क्या होगा? डिबेंचर। तो ये पैसा इनके सिर पे एक बोझ है, ये पैसा इनके सिर पे एक बोझ है, ये कल को आपको वापस करेंगे। तो इन Liabilities को बोलते हैं लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी, और पुराने नाम है the new name is non current liability, और ये 2013 से आज तक चल रहा है। इतनी बात समझ में आई? रिजर्व मैं अभी छोड़ रहा हूँ, थोड़ी सी अकाउंटेंसी आपको और पढ़ा दूँ तो रिजर्व लाइबिलिटी कैसे होता है, I let you know that as well. इसके ऊपर किसी का कोई शक या सवाल? किसी का जी आप कुछ पूछ रही थी? यस, लोन किसको देते हैं? हम लोन ले रहे हैं वो लाइबिलिटी है, हम लोन देंगे तो लाइबिलिटी नहीं होता है, हम लोन ले रहे हैं तभी तो रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना पैसा वापस करने की। बैंक ने जो लोन लिया है, डिपॉजिट लिया है, वो बैंक के लिए लाइबिलिटी है, और बैंक ने जो लोन दिया है वो असेट होगा, क्योंकि बैंक को पैसे वसूलने, एंटाइटल्ड टू रिसीव है। लाइबिलिटी मतलब जो आपको कल को किसी को पैसे वापस देने हैं। What it clear? हाँ, इसी का जी पूछिए, क्या सवाल था आपका?
डिबेंचर जो है
Very good, excellent answer, excellent question, excellent statement. ये होता वही है बट इसका ड्यूरेशन लॉन्ग है। I repeat, इसका ड्यूरेशन लॉन्ग है। तो हमारे देश में बच्चों एक कानून है, thanks to my teachers जिन्होंने मेरे को इतना पढ़ाया है, thanks to my destiny जो मैंने इतना पढ़ा हुआ है, नहीं तो अभी तो आज चूरन खिलाता मैं सबको। नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स एक्ट एक कानून है हमारे देश में, जिसके अकॉर्डिंगली जब कस्टमर और सप्लायर के बीच में उधार का लेन देन प्रॉमिस से होता है तो कागज होता है बिल ऑफ एक्सचेंज, जिसकी वैलिडिटी दो महीना, तीन महीना, चार महीना, छह महीने से कम होती है, इससे ज्यादा नहीं होती। बट अगर आपने कैश उधार लिया है किसी से और लिया है पाँच दस साल का, दो चार साल का, तो वहाँ बिल ऑफ एक्सचेंज ही है, बट उसका नाम डिबेंचर और बॉन्ड हो गया है। बात समझ में आई? बात समझ में आई? Have you ever heard ठंडी बर्फ गरम बर्फ? आइस है तो ठंडी ही होगी। समझ में आ गया? Have you heard solid water? Solid water कभी सुना है? आइस को ही सॉलिड वाटर बोलते हैं। तो सॉलिड वाटर जैसा इंग्लिश की टर्मिनोलॉजी में कोई शब्द नहीं है, तो वैसे ही यहाँ पे है। शॉर्ट टर्म उधार लिया तो bill of exchange, long term उधार लिया प्राइवेट सेक्टर पब्लिक कंपनी ने debenture, public sector public company ने तो बॉन्ड। तो Prayagraj development authority, municipal corporation of Delhi, अगर ये पब्लिक से उधार लेते हैं लॉन्ग टर्म के लिए bond. Got it clear? Infosys उधार ले रहा है, टाटा उधार ले रहा है, गौतम अडानी जी का कोई बिजनेस उधार ले रहा है, तो it is debenture. अब दिमाग में एक और क्वेश्चन आ रहा है, कीड़े घूम रहे हैं दिमाग में, घूम रहे हैं कीड़े। Sir municipal corporation of Delhi short term उधार नहीं ले सकते? ले सकते हैं, तब उसे नाम दिया जाएगा ट्रेजरी बिल्स। What? तो आपके पापा की शॉप पे कोई कस्टमर आया, उसने तीन महीने का उधार ले लिया, तो पापा उसे बिल ऑफ एक्सचेंज बोलेंगे। व्हाट? पापा को पैसे लेने हैं तो बिल रिसीवेबल, कस्टमर को देने हैं तो बिल्स पेबल। बट अगर इंडियन रेलवेज ने तीन महीने का उधार लिया तो उसे ट्रेजरी बिल बोला जाता है। और सर दस साल, पाँच साल, चार साल का उधार लिया तो बॉन्ड बोला जाता है। अच्छा सर बैंक भी उधार लेता है, उसे सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट बोला जाता है, कमर्शियल पेपर बोला जाता है। आएगा धीरे धीरे सब कुछ, ज्यादा खाने की कोशिश मत करिए, वॉमिटिंग होने लग जाएगी नहीं तो। What it clear? समय अनुसार, स्वाद अनुसार, किस्मत अनुसार, हैसियत अनुसार सब बताता रहूँगा, don't be worried. Okay, तो ये सब आपने पूछा तो मैंने बता दिया है, सब सिलेबस में, परेशान मत होइए, सब कुछ है सिलेबस में। अंडरस्टूड एवरीबॉडी? अंडरस्टूड एवरीबॉडी? चलिए, शॉर्ट लिव्ड एसेट में क्या आता है सर?
बैंक से आपने उधार लिया। सर हमको तो बैंक एक पैसा नहीं देता है, उल्टा हमारे अकाउंट में पैसे कम होते हैं, नालायक काट लेते हैं। आपका सेविंग अकाउंट होता है, सेविंग अकाउंट वालों को कोई उधार नहीं मिलता। ये उधार किसको मिलता है? बिजनेसमैन को, जिनका करंट अकाउंट है। सर ये ओवरड्राफ्ट का मतलब क्या है? ओवरड्राफ्ट जो वर्ड है ये बना है बच्चों एक प्रेजेंट टेंस वर्ड से, ओवरड्रॉन। तो मान लीजिए आपने बैंक में करंट अकाउंट खोला और आपके अकाउंट में दो लाख रुपए पड़ा है, बैंक कह रहा है छह लाख रुपए की चेक काट के दे दीजिए, हम ऑनर कर देंगे। अरे कहाँ से ऑनर कर देंगे, मेरे खाते में तो दो ही लाख है। अरे आप एक रेप्यूटेड बिजनेसमैन है भाई, हम चार लाख अपने पास से देंगे और आपसे उस पर चार्ज करेंगे, ये चार लाख रुपए होगा। लोन नहीं बोलते इसको, शॉर्ट ड्यूरेशन का है तो ओवरड्राफ्ट। यही अगर लॉन्ग ड्यूरेशन का हो जाए, एक साल से ऊपर, दो साल से कम, दो तीन चार पांच साल का हो जाए तो लॉन्ग टर्म लोन बन जाएगा। जैसा गाल वैसा झापड़, ऐसे पिन से किए तो चिकोटी, ऐसे मारे तो स्लैब, घुमाक मारे कान के नीचे कंटा। है वही चीज, है वही चीज, बस नाम बदल गया है। समझ में आया? थोड़ी सी दाढ़ी है तो ट्रिम्ड, ज्यादा है तो बियर्ड, ज्यादा है तो बाबा जी। लॉजिक समझ में आया कि नहीं? पक्का? बिल्स पेबल लिखा पड़ी उधार और क्रेडिटर्स का मतलब मुंह जबानी का उधार। और थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था ना बच्चों, ये कौन सा बिल ड्यू था? Salary, electric bill and telephone bill. इन सबको हम बोलते हैं व्हाट? आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस। सर मतलब ये एक्सपेंस बाहर खड़ा हुआ है। अरे वो आउटस्टैंडिंग अलग होता है, वो स्टैंडिंग आउट होता है, आउटस्टैंडिंग नहीं होता। आउटस्टैंडिंग का मतलब होता है माउंटेन ड्यू का छोटा भाई, ड्यू या पेंडिंग, बकाया। समझ में आया? छापोफाई, कॉपीफाई, लिख लीजिए फास्ट। चलो आगे चलिए। तो यहाँ पे मैंने एक एग्जांपल भी लिखा है। When a firm purchases goods on credit from Mr. A, the amount owing to Mr. A is a goods liability नहीं है, मिस्टर ए हमारे लिए liability है। तो अक्षय तृतीया कब है? कल। पहले लोगों को इसके बारे में कुछ नहीं पता होता था, ये तनिष्क और कल्याण ज्वेलर्स वालों ने लोगों को बता दिया कि ऐसा भी एक फेस्टिवल होता है। जैसे Father's Day, Mother's Day, grandfather's Day, जमादार डे और स्टेशनरी डे, स्टूडेंट डे, पढ़ाई डे, ये जितने डे और इवनिंग थे ये आर्चीज वालों की सो कॉल्ड then है। पहले ऐसे डे इंडिया में नहीं होते थे। पहले टीचर्स डे होता था और करवा चौथ डे होता था, और कोई डे नहीं होता था। क्या हाँ चिल्ड्रंस डे तो जवाहरलाल नेहरू जी की यादगार मनाया जाता था। बाकी ये जितने डे आ गए हैं, brother sister day Rakshabandhan, American Rakshabandhan day चौदह फरवरी को जो पड़ता है, तो ये सारे डेज जो आए हैं ये सब और सब किसकी देन है? आर्चीज की देन है। ये कॉर्पोरेटाइजेशन है जिसने इस मार्केटिंग करप्शन कल्चर को जन्म दिया हमारे देश में नाइनटीज के बाद। समझ में आ गई बात? तो बस आप अपना लॉजिक यहीं तक मेंटेन रखिएगा। तो मिस्टर ए लाइबिलिटी है, मिस्टर ए लाइबिलिटी है। मान लीजिए कि आपकी सिस्टर ने आपको अगस्त के महीने में रक्षाबंधन वाले दिन राखी बांधी, आपने बोला तो है ग्यारह हजार करोड़ दूँगा, अभी दस ही हजार करोड़ आपने दिया है, कितना पैसा देना बाकी है? तो ये रिश्ता क्या कहलाता है? दीदी हो गई क्रेडिटर और आप हो गए डेटर कहीं के। समझ में आई बात कि नहीं? चलिए, तो ये सब तो मैंने आपको समझा दिया है। Expenditure बड़ा मजेदार टर्म है, बहुत मजा आता है इसको पढ़ने में। दो शब्द यूज करूँगा, आप इसका मतलब समझ जाएँगे। रिसेंटली आपको एक मैसेज आया, आपके फ्रेंड ने एक नया ऑक्यूपेशन स्टार्ट किया। आपने उससे पूछा क्या ऑक्यूपेशन स्टार्ट किया? वो कह रहा है हमने ओला में और उबर में गाड़ी चलानी स्टार्ट कर दी है। तो कार जो खरीदी गई है वो एक बार ली गई या हर दिन खरीदी जाएगी? बट उसमें फ्यूल डलवाना, सर्विसिंग करवाना भी हर दो तीन महीने का काम है। तो कार खरीदना is acquiring asset, और उसमें फ्यूल डलवाना, सर्विसिंग कराना, इंजन ऑयल चेंज करवाना, क्लच प्लेट चेंज करवाना, ब्रेक पैड चेंज करवाना, हेडलाइट चेंज करवाना, ये रोजमर्रा के काम है। तो ये हरकतें जो है वो रेकरिंग है, और कार खरीदना समझ में आ गया। तो अगर मैंने एक लैपटॉप परचेज किया तो it's recurring activity, repetitive activity और non recurring, non repetitive. Non recurring और नॉन रेपिटेटिव। हम लैपटॉप की परचेज को एक वर्ब से रिप्रेजेंट करेंगे और वो वर्ब क्या है? Expenditure. But I have to pay monthly Zoom bill of 439, I have to pay Airtel monthly bill of 550। ये हरकतें रेकरिंग है कि नॉन रेकरिंग? रेकरिंग। इन्हें अकाउंटेंसी में एक वर्ब से रिप्रेजेंट किया जाता है। And what is that? Expense. आपने एक रेस्टोरेंट सेटअप किया, बिल्डिंग का खर्चा वन टाइम होगा, फर्नीचर भी लगभग दो चार पाँच साल में ही रेनोवेशन कराओगे, किचन में जितना मशीनरी इक्विपमेंट लगा है मॉडुलर किचन वो भी, इस वर्ब को बोलते हैं Expenditure. एम्प्लॉयज की salary, electricity expense, water tax, building का टैक्स, खाने पीने का सामान का खर्चा, ये रेकरिंग है, कॉल्ड एज what? तो एक्सपेंस और Expenditure में मतलब समझ में आया पक्का? तो अगर मैं आपसे बोलूं कि आपने अपने ऑफिस में एम्प्लॉइज के लिए एक बस खरीदी है, उनको ऑफिस से घर और घर से ऑफिस पिक एंड ड्रॉप के लिए, तो इससे आप दो नाम देंगे। Either you will call it as an asset, either you will call it as an, तो ये हो गई बच्चों व्हाट?
और इस हरकत को आप क्या बोलेंगे? Expenditure. तो नाउन एसेट हो गया और Expenditure वर्ब है। समझ में आ गई बात? कपड़े का शोरूम है, मैनिक्विन पुतले खरीदे गए, हर दिन खरीदेंगे, बट कपड़े हर दिन खरीदे जाएँगे, हफ़्ते दो हफ़्ते में ट्रक आएगा, बिकेगा, फिर जाएगा ऑल that. तो वो मैनिक्विन खरीदना क्या होगा? Asset, non recurring expenditure, capital expenditure. यहाँ पे कैपिटल वर्ड का मतलब होता है what? Big. जो बड़ा खर्चा आपने किया, बार बार आप इसे नहीं करेंगे। समझ में आ रही है बात? या सिर के ऊपर से उड़ गई पूरी बात? बट जो कपड़े आप खरीद रहे हैं, जो इलेक्ट्रिसिटी का एक्सपेंस दे रहे हैं, एम्प्लॉइज की सैलरी दे रहे हैं, बिलिंग मशीन में पेपर यूज़ हो रहा है, ये सब क्या है चिल्ड्रन? रेकरिंग। तो आप इसे रेकरिंग बोल सकते हैं, रेवेन्यू बोल सकते हैं, रेगुलर बोल सकते हैं, एज वेल एज स्मॉल बोल सकते हैं। पीवीआर सिनेमाज ने फाइव के डिजिटल स्क्रीन लगवा ली है, हर दिन लगवाएँगे, क्या होगा? कैपिटल या रेवेन्यू? कैपिटल। एम्प्लॉयज की सैलरी, क्लीनिंग मेंटेनेंस, झाड़ू पोछा, समझ में आ गया? ये सब हो जाएगा रेवेन्यू expenditure. Understood this? चलिए कॉपी कर लीजिए फास्ट। तो building, plant, furniture, this is all called as one time. ये असेट है, Expenditure है। गुड्स को बनाने पे जो खर्चा आया, सैलरी, रेंट वगैरह वगैरह, ये सब क्या होगा? एक्सपेंस। तो स्टडी मटेरियल की जो जेरोक्स कॉस्ट है वो क्या होगी बच्चों? और मैंने फोटोकॉपी मशीन ही खरीद ली, बट फोटोकॉपी मशीन जिससे खरीदी मैंने, उनके लिए फोटोकॉपी खरीदना बेचना तो रोजमर्रा का काम है, तो उनके लिए फोटोकॉपी मशीन क्या हो जाएगा? रेवेन्यू Expenditure या एक्सपेंस। फोटोकॉपी मशीन सर वो रखते कहाँ हैं? बहुत बड़ा सा उन्होंने स्टोर हाउस खोला हुआ है। अभी बीकेसी स्टोर खुला बॉम्बे में एप्पल का, दिल्ली साकेत मॉल में भी खुला। बुलाया जा रहा था टिम कुक साहब ने मेरे को इनॉग्रेशन के लिए, बट मैंने कहा नहीं भाई क्लास है तो मैं नहीं आ पाऊँगा, मैंने कैंसिल कर दिया। मैंने कहा आप किसी और को बुला लीजिए। स्टोर, वहाँ का फर्नीचर क्या हर दिन खरीदा जाएगा? ये कैपिटल Expenditure है। और जो सामान वहाँ बिक रहा है, समझ में आ गया? जो वहाँ पे एयर कंडीशनिंग सिस्टम लगा है वो भी कैपिटल है। एम्प्लॉइज की सैलरी, समझ में आ गया? पक्का? तो रोज रोज वाला रेवेन्यू, कभी कभी वाला, ये बढ़िया था सर। कहां से कभी, कहां से कैपिटल, are से रोज रोज, आर से रेवेन्यू, याद रहेगा? चलिए लिख लीजिए, कभी कभी रोज रोज। ये देखिए आपको नजर आ रहा होगा plant and machinery, furniture, motor car और वगैरह वगैरह खरीदना क्या होगा? कैपिटल। और गुड्स खरीदना कस्टमर्स के साथ लेन देन करना। समझ में आ गई बात? चलिए तो बच्चों अब आपके सामने एक ये क्वेश्चन आ रहा है। इस क्वेश्चन में तो कुछ आंसर्स लिखे हुए हैं, बट अगला क्वेश्चन उसी तरह का है जिसमें आंसर्स नहीं लिखे हुए हैं। ठीक है, तो आप आंसर्स को मत देखिएगा, बस क्वेश्चन में कॉम्पोजिशन नोट डाउन करिएगा। ऐसा क्वेश्चन आपके स्कूल लेवल में भी आपको एक ही बार पूछा जाएगा जब ये चैप्टर से क्वेश्चन बनेगा। रेडी हैं सब लोग? पक्का? चलिए, मिस्टर गोपाल ने बिजनेस स्टार्ट किया किस चीज का? Selling and buying of readymade garments. और कितने पैसे इन्वेस्ट किए? तो मिस्टर गोपाल को किस नाम से पुकारा जाएगा? नहीं, वो तो मैंने पूछा ही नहीं किसी से ना, बस जितना पूछ रहा हूं उतना बताइए। इस पहले सेंटेंस में गुड्स जैसा कुछ नजर आ रहा है? Very good, very good. This is called as goods. समझ में आ गया? मैं पूछ रहा हूं गुड्स जैसा कुछ नजर आ रहा है कि नहीं आ रहा? ट्रांजैक्शन तो हर लाइन में नजर आएगा। चले आगे। आउट ऑफ this 8 lakh इसने 4 लाख रुपए गुड्स खरीदने पे खर्च कर दिए, तो आप यहाँ पे शब्द क्या यूज करेंगे? और 50,000 रुपए का क्या खरीदा? क्या बच्चों फर्नीचर भी बेचने का बिजनेस है? तो furniture would be called as furniture. इसका जो ग्रुप होगा वो एसेट होगा। तो फर्नीचर उस कमोडिटी का नाम है, फर्नीचर उस कमोडिटी का नाम है, उस आइटम का नाम है, ग्रुप एसेट है। हाँ, वेरी गुड, वेरी गुड। आप इसे expenditure भी बोलेंगे। तो process expenditure, outcome asset, item furniture. तो मैं आपको मैमल भी बोल सकता हूं, मैं आपको ह्यूमन बीइंग भी बोल सकता हूं, मैं आपको बॉय गर्ल भी बोल सकता हूं, मैं आपको आपके नाम से भी पुकार सकता हूं। अंडरस्टूड? पक्का? चला जाएगा। और 50,000 रुपए कहां पे खर्च किया? तो कंप्यूटर को क्या बेचने के लिए खरीदा गया है? तो इसे भी क्या बोलेंगे? Expenditure या असेट। तो by name it is computer, as a noun it is coming under which group? Asset. As a verb it is called as what? Expenditure. तो I hope so मतलब समझ गए, मतलब समझ गए पक्का? कोई डाउट तो नहीं किसी को? और इन्होंने पैसा बैंक में भी जमा किया है कुछ। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि 8 लाख रुपए इन्होंने लगाए, 4 लाख के गुड्स खरीद लिए, कितना बचा? 50,000 का फर्नीचर खरीद लिया, कितना बचा? इंग्लिश में बोल तो अच्छा लगेगा। 50,000 रुपी का कंप्यूटर खरीद लिया, how much is left? तो मनी बैंक में कितना डिपॉजिट हुआ? Very good.
अंडरस्टूड? आगे चला जाए। He sold some of the kids garment for rupees on cash, और कुछ गारमेंट्स को डेढ़ लाख रुपए में क्रेडिट में किसे बेचा? इस राजेश को क्या बोलेंगे? राजेश चाट भंडार, debtor. Very good, very good, very good. अगर इसने कैश में खरीदा होता तो क्या हम इसे डेटर बोलते हैं? क्योंकि क्रेडिट में खरीद रहा है तो इसे डेटर बोलेंगे। समझ में आ गई बात? उसके बाद कुछ मेंस क्लोथिंग दो लाख रुपए की किससे खरीदी गई है? मिस्टर सतीश। क्या बच्चों कहीं लिखा है कि कैश में खरीदा कि क्रेडिट में खरीदा? कैश में खरीदा होता तो लिखा होता, अगर नाम लिखा है तो इसका मतलब क्रेडिट में ही खरीदा है, क्रेडिट में ही खरीदा है। ये अकाउंटिंग के अजम्पशंस होते हैं, अभी इनका जिक्र कुछ क्लासेस के बाद होगा। तो मिस्टर सतीश हमारे बिजनेस के लिए सेलर है कि बायर है, पहले तो ये बताइए, क्योंकि उधार में इन्होंने बेचा है तो we'll call him as creditor. और ये किस Liability में आएँगे कि असेट में आएँगे? शॉर्ट टर्म होगा कि लॉन्ग टर्म होगा? तो शॉर्ट टर्म Liability को क्या बोलते हैं? करंट Liability. समझ में आया कि कितना इंपॉर्टेंट है बेसिक टर्म्स को समझना? तो आपसे ऐसे ही घुमा फिरा के क्वेश्चंस पूछे जाएँगे। Mister Satish in the paragraph is classified under which type of Liability? तो आंसर क्या होगा? Current Liability. Understood this? लिख दिया इतना? अपडेट कर लिया सबने? Should I scroll it up? Updated इतना? चलिए अपडेट कर लीजिए, फिर आगे स्क्रॉल करते हैं। अपडेट कर लीजिए इतना। चलिए अब भाई, in the first week of the next month a fire broke out और एक लाख रुपए के गुड्स, अरे नहीं भाई बोलने तो दीजिए, ओम नमः स्वाहा, क्या होगा ये? ठीक, एक लाख बीस हजार रुपए के गारमेंट्स को एक लाख तीस हजार रुपए में बेच दिया गया। मैंने अभी कुछ पूछा ही नहीं तो लोग क्यों जवाब दे रहे हैं भाई? कितने रुपए के थे ये? 120. You will call it as expense और cost of goods which have been sold. कितने में बेचा बच्चों? 130 क्या होगा? और इन दोनों का जो डिफरेंस होगा that is called as toffee profit. कितना प्रॉफिट है? दस हजार। समझ में आ गया? और मिस्टर गोपाल ने बीस हजार रुपए घर के खर्चे के लिए निकाले। वाइफ ने बोला है कि ईदी कब दोगे? तो यहाँ पे आप मिस्टर गोपाल को क्या बोलेंगे बच्चों?
Drawings. Was it a very great rocket science to understand? तो अगर आपने आंसर्स ठीक ठाक दिए हैं तो इसका मतलब आपको बेसिक टर्म समझ में आ गया है। तो अगली क्लास में मैं आपसे पूरी उम्मीद रखता हूं कि इस शीट में आपको एक क्वेश्चन नंबर टू मिलेगा सनराइज का, followed by question number three. You are suppose to attempt this in homework. समझ में आ गया? होमवर्क कैसे करेंगे, ध्यान से सुनिए। सारी basic terms line by line एक बार आप रीड करेंगे नोट से पहले। समझ में आ गया? जरूरत पड़े तो आप वीडियो देख भी सकते हैं, नहीं तो आपने क्लास अटेंड किया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वीडियो भी देख सकते हैं और उसके बाद आंसर्स लिखिएगा। आपसे चाहे ये पूछा जाए व्हाट इज फर्नीचर, तो आप ऐसा नहीं कि सिर्फ असेट लिखिए, आप असेट भी लिख दीजिए, expenditure भी लिख दीजिए, जितना आपको आता है यू कैन राइट ऑल, क्योंकि एग्जाम में आपसे क्या पूछा जाएगा don't know. What it clear? अगर वो पूछेंगे it is classified under which category, asset, liability, income, expense, तो आपका आंसर असेट होगा। It is classified as asset, expenditure, both of these, none of these, तो आपका आंसर होगा बोथ ऑफ दीज। तो ज्यादा से ज्यादा उल्टी करने की कोशिश करिए, मतलब ज्यादा से ज्यादा लिखने की कोशिश करिए। समझ में आ गया? चलिए, तो वीडियो बाय लेट इवनिंग तक अपलोड हो जाएगा। अच्छा लगा तो ऊपर वाला अंगूठा भी दिखा दीजिएगा। कोई क्वेरीज है तो प्लीज आस्क।